हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से होंगे और पढ़ाई पे ध्यान दे रहे होंगे। तो आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर ट्वेल्व Electricity का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है Ohm's Law। जी हाँ, आज हम Ohm's Law के बारे में बात करेंगे। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया था पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में, ठीक है, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी किए थे। आज हम बात करेंगे Ohm's Law के बारे में। Ohm's Law होता क्या है और इसको दिया किसने है, ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन क्या है, what is Ohm's Law? This law states that at constant temperature the potential difference across the ends of a conductor is directly proportional to the current flowing through the conductor. इसका कहने का मतलब ये है कि पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है कंडक्टर के दोनों एंड्स पे, यानी कि एक हमारा एक कंडक्टर है इस एंड में और इस एंड में, जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, वो करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी एक साथ वेरी करते हैं। यहाँ पे इक्वेशन वन में जैसे कि आप देख सकते हैं V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है I के, जितना ज़्यादा V इंक्रीज करेगा उतना ज़्यादा ही I इंक्रीज करेगा। बात करते हैं इस डायग्राम में, यहाँ पे देखिए समझने के लिए बहुत बढ़िया चीज़ दी हुई है। जैसे कि यहाँ पे इस एंड पे हमने पोटेंशियल मान लिया, पोटेंशियल डिफरेंस टू वोल्ट का, और इस एंड पे हमारा है ज़ीरो वोल्ट का, और यहाँ पे करंट कितना फ्लो हो रहा है, आई। आपने जैसे ही पता होगा कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन इस तरफ है और करंट की डायरेक्शन इस तरफ। इस एंड पे पोटेंशियल डिफरेंस हमने ले लिया टू वोल्ट और यहाँ पे ज़ीरो वोल्ट। अब यहाँ पे पॉजिटिव साइन देख रहे होंगे, पॉजिटिव साइन मतलब हाई पोटेंशियल, और आप लोगों को पता भी होगा करंट कहाँ फ्लो होता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। नीचे वाले डायग्राम में हमने क्या किया, इसको डबल कर लिया, यानी कि हमने जितना हमारा ये पॉइंट था हाई पोटेंशियल का उसको हमने डबल कर लिया इन कंपेयर टू पहले वाले के। तो यहाँ पे हमने टू वोल्ट लिया था, यहाँ पे हमने फोर वोल्ट ले लिया। सेम यहाँ पे हमने क्या किया, इस एंड पे पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो वोल्ट रखा। यहाँ पे क्या किया, करंट को देखो यहाँ पे टू आई हो रहा है। हम यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि जिस तरीके से यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस डबल हुआ उसी के रेशियो में यहाँ पे करंट भी डबल हो गया। तो ये लॉ वेरीफाई करता है Ohm's Law को, ठीक है। यहाँ पे हमारा Ohm's Law वेरीफाई हो जाता है। बट इसके प्रूफ करने के लिए एक्सपेरिमेंटली दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, और वो कौन सी दो कंडीशन है? वो कंडीशन है पहली कंडीशन, टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट. अब ऐसा नहीं है कि ये आपने 25 डिग्री सेल्सियस पे कर लिया और ये वाला आपने 30 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पे आपकी दो कंडीशन सेटिस्फाई होना बहुत ज़रूरी है। एक पहली है टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। ऐसा नहीं कि आपने ये वाला जो एक्सपेरिमेंट 25 डिग्री सेल्सियस पे कर लिया और ये 30 डिग्री सेल्सियस पे कर लिया, दोनों एक्सपेरिमेंट में आपका टेम्परेचर सेम होना चाहिए। सेकंड आता है all physical condition remain same, all external factor यानी कि ह्यूमिडिटी और ये सारी चीज़ें भी सेम होनी चाहिए, तभी हमारा ये एक्सपेरिमेंट वेरीफाई हो पाएगा। अब यहाँ पे देखें from equation 1 potential difference directly proportional to I. जब हम इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाएँगे तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आ जाएगा आर, जिसको हम बोलते हैं कांस्टेंट, और इसको क्या नाम दिया गया है? Resistance. इसको कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी भी बोलते हैं। Here we can clearly see from equation 2, यहाँ पे इक्वेशन 2 है, यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि करंट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पोटेंशियल डिफरेंस के, यानी कि जितना ज़्यादा हम करंट को इंक्रीज करेंगे पोटेंशियल डिफरेंस भी उतना ही इंक्रीज करेगा। और सेकंड पॉइंट है यहाँ पे करंट जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल Resistance के, यानी कि Resistance जितना ज़्यादा होगा करंट उतना कम होगा और वाइस वर्सा। लेकिन यहाँ पे आपने एक चीज़ देखी होगी कि हम इस चीज़ को देख रहे हैं तो ये भी हमें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लग रहा है, वी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आर के लग रहा है, पर ये ऐसा नहीं है। ऐसा किस लिए नहीं है? क्योंकि ये कांस्टेंट है और कांस्टेंट की वैल्यू डिपेंड नहीं करती किसी भी फैक्टर पे। यहाँ पे जो फॉर्मूला है इन दोनों में से ना तो जो Resistance है वो वी पे डिपेंड करेगा और ना ही वो आई पे डिपेंड करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि ये कांस्टेंट है। क्लियरली? तो यहाँ पे एक चीज़ है जिस पे Resistance डिपेंड करेगा और वो है हमारा कंडक्टर। तो ये हमारा कंडक्टर पे Resistance टोटली डिपेंड करेगा, किस तरीके का हमारा कंडक्टर है, क्या उसकी लेंथ है, क्या उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, इन चीज़ों पे हमारा Resistance डिपेंड करेगा। आगे हम उसके बारे में पढ़ेंगे। अब बात कर लेते हैं, हमने Ohm's Law पढ़ा, उसका ग्राफ भी बनता है। Ohm's Law का ग्राफ कुछ इस तरीके से बनता है। Ohm's Law का ग्राफ इस तरीके से बनता है। यहाँ पे देखिए एक स्ट्रेट लाइन जा रही है। स्ट्रेट लाइन क्या होती है वो अभी हम आगे देखेंगे। यहाँ पे हमने जो वैल्यू ऊपर निकाली थी 2 और 4 वही रख ली। ये वाला जो वाई एक्सिस है वो इंडिकेट करता है हमारा पोटेंशियल डिफरेंस को, जो एक्स एक्सिस है वो इंडिकेट करता है हमारा करंट को। पहले हमने आई लिया था तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना था 2 वोल्ट। सेकंड हमने टू आई लिया था तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना था 4 वोल्ट। इन दोनों को यहाँ से हमने मिला दिया तो ये सीधी लाइन इंडिकेट कर रही है, वेरीफाई करती है Ohm's Law को। ठीक है, अब बात करते हैं स्लोप की। जो ये स्लोप होता है हमारा, इसको क्या कहते हैं? स्लोप निकालने का फॉर्मूला होता है tan theta is equal to Y two minus Y one upon में X two minus X one.
अब इसमें वाई क्या है, वाई एक्सिस पे हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है, तो हमने यहाँ पे लिख लिया V two minus V one, V two minus V one, और नीचे करंट है हमारा इस वाले एक्स एक्सिस पे, इसको हमने लिख लिया I two minus I one. V two minus V one यानी कि change in potential difference. Change in potential difference को हम डेल्टा we भी बोलते हैं, और नीचे है I two minus I one, ये यानी कि चेंज इन करंट, तो उसको हम डेल्टा आई से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप इस वाले डायग्राम में देखेंगे स्लोप किस तरीके से निकालते हैं। ये हमारा हो गया स्लोप, और यहाँ पे एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस के positive X axis, positive X axis में जो थीटा होता है उसी की वैल्यू लेते हैं हम टेन थीटा। जो एंगल हमारा ये स्लोप बनाता है किसके साथ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ, वही थीटा होता है। ठीक है, यहाँ से hence slope of Ohm's law is resistance. यहाँ पे आप देख सकते हो डेल्टा वी अपॉन में आई, हमारे एक फॉर्मूला था V is equal to I R. यहाँ से हम आर की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगी, we upon में आई, जिसको हम Resistance बोलते हैं। हम यहाँ से क्लियरली Resistance निकालें, यानी कि हमारा स्लोप क्या होता है, इसको हम बोलेंगे आर। और जो कंडक्टर Ohm's Law को फॉलो करते हैं उनको ओमिक कंडक्टर कहते हैं। जो कंडक्टर Ohm's Law को फॉलो करते हैं उसको हम ओमिक कंडक्टर कहते हैं। क्लियर? अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कि Resistance डिपेंड्स करता है कंडक्टर पे, वो किस तरीके से कंडक्टर पे डिपेंड करता है हम यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे हमने एक कंडक्टर ले रखा है जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, और यहाँ पे ये इस सेक्शन को बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। ये आपको सर्कल सा नजर आएगा, इसको बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। यहाँ पे करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, तो Resistance निकालने का फॉर्मूला होता है R is equal to rho L upon में ए। इस वाले सिंबल को क्या बोलते हैं, रो। इस तरीके से इसको प्रोनाउंस करते हैं, और इसकी जो नाम है इसको रो को रेजिस्टिविटी कहते हैं। अब आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी रेजिस्टिविटी क्या होती है, तो ये सेम आप समझ सकते हो कि Resistance की तरह ही होती है। It is the property of material, और we can say that it is a specific resistance offered by a conductor. ये डिपेंड करता है नेचर ऑफ कंडक्टर पे। इसके बारे में हम अभी डीपली नहीं पढ़ेंगे, इसके बारे में डीपली हम बाद में पढ़ेंगे। इसको इस तरीके से समझ लीजिए definition, specific resistance offered by a conductor, यानी कि एक जो कंडक्टर होता है, सपोज करो कॉपर, कॉपर एक कंडक्टर है, उस कॉपर मटेरियल के द्वारा जो Resistance ऑफर किया जाएगा उसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक Resistance या रेजिस्टिविटी। ठीक है, अब बात करते हैं किन किन फैक्टर पे हमारा Resistance डिपेंड करता है। तो ये हमारा चार फैक्टर्स डिपेंड करता है। पहला हमारा लेंथ ऑफ कंडक्टर, और ये किस तरीके से कंडक्टर की लेंथ के साथ वेरी करता है वो हम देखेंगे। Resistance जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ ऑफ कंडक्टर, यानी जितनी ज़्यादा हम कंडक्टर की लेंथ बढ़ाएँगे Resistance भी उतना ज़्यादा इंक्रीज करेगा। यहाँ पे आपके दो फिगर है, फिगर ए और फिगर बी। इसमें आप देखेंगे इसकी लेंथ टू एल है और इसकी लेंथ एल है। आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे इस वाले कंडक्टर की लेंथ से ये वाली लेंथ डबल है, तो इसका Resistance भी डबल होगा अकॉर्डिंग टू this.
बात करते हैं सेकंड की, area of cross section of conductor. यानी कि अभी मैंने आपको बताया था कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो ये वाला पोर्शन होता है, ये वाला पोर्शन होता है, इसको एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कहते हैं किसी भी कंडक्टर का, ठीक है, ये वाला पोर्शन। तो इससे किस तरीके से करता है, ये होता है Resistance इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के। जितना ज़्यादा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा उतना ही Resistance कम होगा। यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए दो डायग्राम बनाए हैं। ये एक कंडक्टर है जिसकी, जिसका area of cross section A है और इसका area of cross section four A है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि इसका जो है Resistance कम होगा, क्योंकि इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जितना ज़्यादा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा उतना Resistance कम होगा, ये जितना ज़्यादा Resistance होगा एरिया उतना कम होगा। थर्ड फैक्टर हमारा nature of material. Nature material किस तरीके से, किस, किस तरीके का उस पर भी डिपेंड करता है। जैसे कि कॉपर, कॉपर जो है उसमें कम Resistance होता है इन कंपेरिजन टू एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम में कम होता है इन कंपेयर टू आयरन, ठीक है। आयरन में इन तीनों में सबसे ज़्यादा Resistance आयरन ऑफर करेगा, उसके बाद एल्यूमिनियम, then copper. यही रीज़न है कि हम अपने हाउस की वायरिंग वगैरह में कॉपर यूज़ करते हैं। कॉपर इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि उसका Resistance कम होता है। Resistance कम होने के वजह वेस्टेज ऑफ करंट नहीं होता और हमारा बिजली का बिल भी रिड्यूस हो जाता है। Then आपका इसके बाद हम इसके कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस चैनल के साथ बने रहिए और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि हम धीरे-धीरे पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे और आपको एक एक चीज़ समझा दूंगा मैं, ठीक है। जिसने सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर ले और जिसने लाइक ना किया हो लाइक कर ले। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Thank you.